हेलो बच्चों, जैसा कि आप सब जानते हैं JCERT के निर्णय अनुसार प्रत्येक माह विद्यालयों में मासिक मूल्यांकन किया जा रहा है। तो बच्चों, यह कक्षा तृतीय का मासिक मूल्यांकन मंथली असेसमेंट का प्रश्न पत्र है। यह माह अक्टूबर 2021-22 सत्र का प्रश्न पत्र है और इसमें कुल पूर्णांक 40 दिए गए हैं। विषय हिंदी, इंग्लिश, गणित और पर्यावरण अध्ययन के इसमें प्रश्न दिए गए हैं। साथ ही बच्चों, इसमें कुछ दिशा निर्देश दिया गया है। सभी प्रश्नों के उत्तर साथ दिए गए निर्देशों के अनुसार दीजिए। सभी प्रश्नों के अंक उपांत में अंकित हैं और हल करने के पश्चात अपनी उत्तर पुस्तिका शिक्षक के निर्देशानुसार विद्यालय के ड्रॉप बॉक्स में उपलब्ध करा दीजिए। तो बच्चों, आगे प्रश्न को देखेंगे। तो बच्चों, आप देख रहे हैं यह हिंदी का प्रश्न है और सबसे पहले दिया गया है कविता के इस अंश को ध्यानपूर्वक पढ़कर और दिए गए प्रश्न संख्या एक और दो के उत्तर दीजिए। तो बच्चों, इस कविता को आप ध्यान से पढ़ें। मन करता है सूरज बनकर आसमान में दौड़ लगाऊँ, मन करता है, मन करता है चंदा बनकर सब तारों पर अकड़ दिखाऊं, मन करता है बाबा बनकर घर में सब पर धौंस जमाऊं, मन करता है पापा बनकर मैं भी अपनी मूछ बढ़ाऊं। तो बच्चों, इस कविता के बाद प्रश्न दिए गए हैं, उसे हम लोग देखते हैं। तो बच्चों देखिए, प्रश्न संख्या एक में दिया गया है पद्यांश के आधार पर कौन सा जोड़ा सही नहीं है। और यहाँ जो है पहला विकल्प ए दिया गया है, सूरज आसमान में दौड़। बी में दिया गया है बाबा घर में सब पर धौंस। सी में दिया गया है चंदा सब तारों पर अकर। और डी में दिया गया है पापा पैसा कमाना। तो बच्चों, इसमें डी नंबर विकल्प सही है, यह डी सही है। आगे बच्चों, प्रश्न दो में दिया गया है चंद्रमा का समान अर्थ वाला शब्द क्या है। और यहाँ विकल्प दिया गया है ए में मामा, बी में शशि, सी में तारा और डी में आकाश। तो बच्चों, बी ऑप्शन सही है, चंद्रमा का जो है समान अर्थ वाला शब्द शशि है। आगे बच्चों, प्रश्न तीन में दिया गया है इनके उल्टे अर्थ वाले विलोम शब्द लिखिए, अर्थात उल्टा शब्द हमें लिखना है। और यहाँ शब्द दिया गया है खट्टा। तो बच्चों, खट्टा का विलोम शब्द होता है मीठा, और काला, काला का विलोम शब्द सादा, और दूर, दूर का विलोम शब्द पास, और जमीन का विलोम शब्द आसमान। तो बच्चों, आगे प्रश्न चार में दिया गया है खेतों में कौन-कौन सी फसलें उगाई जाती है, कम से कम चार फसलों के नाम लिखिए। तो बच्चों, हम लोग इसका उत्तर इस प्रकार से लिख सकते हैं। तो बच्चों देखें, यहाँ का उत्तर, खेतों में निम्नलिखित फसलें उगाई जाती है, जैसे गेहूं, चावल, बाजरा, मक्का और दाल। ये सारे जो है फसल खेतों में उगाई जाती है। तो बच्चों, इसके आगे प्रश्न है एक थी चिड़िया पाठ में किसान को रास्ते में कौन-कौन से लोग मिले और किसान ने किसकी बात मानकर चिड़िया को छोड़ दिया? तो बच्चों इसका उत्तर इस प्रकार से हम लिख सकते हैं। एक थी चिड़िया पाठ में किसान को रास्ते में चरवाहा, हलवाहा और एक सिपाही मिला। अंत में किसान ने सिपाही की बात मानकर चिड़िया को छोड़ दिया। तो बच्चों उत्तर एक बार फिर से सुन लें। एक थी चिड़िया पाठ में किसान को रास्ते में चरवाहा, हलवाहा और एक सिपाही मिला। अंत में किसान ने सिपाही की बात मानकर चिड़िया को छोड़ दिया। तो बच्चों यहाँ पर हिंदी का प्रश्न समाप्त हो गया है। आगे हम लोग देख रहे हैं इंग्लिश का प्रश्न। तो बच्चों प्रश्न एक में दिया गया है which among the following is purple in colour. तो पर्पल रंग का कौन सा इसमें से होता है? और यहाँ ऑप्शन दिया गया है मैंगो, बनाना, ब्रिंजल और लेडी फिंगर। तो बच्चों इसमें सही उत्तर है ब्रिंजल अर्थात बैगन। उसके बाद बच्चों प्रश्न दो में दिया गया है वेयर is अरदास ऑफर्ड। तो बच्चों अरदास जो है ये प्रार्थना है और ये कहाँ पर जो है गाया जाता है। और यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है टेंपल, गुरुद्वारा, मस्जिद और चर्च। तो बच्चों अरदास जो है ये पंजाबी लोगों के गुरुद्वारा में जो है इसे बोला जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही है। उसके बाद बच्चों प्रश्न तीन में दिया गया है what does akhra mean according to the chapter Karma. तो बच्चों इसका उत्तर हम लोग इस प्रकार से लिखेंगे। तो बच्चों इसका उत्तर हम लोग इस प्रकार से लिखेंगे, akhra is place and is decorated with sal leaves. एक बार फिर, akhra is a place and is decorated with sal leaves. तो बच्चों अब हम लोग आगे का प्रश्न देखते हैं। तो बच्चों देखिए प्रश्न संख्या चार में दिया गया है look at the picture and fill in the blanks. यहाँ पर इस चित्र को देखें और नीचे दिए गए खाली जगह को भरें। यहाँ पर पहले दिया गया है ए डॉग इज और ब्लैंक है जगह और दिया गया है द कैनल. तो यहाँ पर डॉग जो है हम लोग क्या देख रहे हैं, इसके ऊपर में है, कैनल के ऊपर में है, तो इसे हम लोग ऑन कहते हैं। अतः खाली स्थान पर हम लोग लिखेंगे ऑन। उसके बाद बच्चों ए डॉग इज, यहाँ पर खाली जगह है, ब्लैंक है और यहाँ द कैनल लिखा हुआ है। तो यहाँ देखें कि इस कैनल के भी ऊपर जो है वह है, तो ये हो जाएगा ओवर। तो इस प्रकार से बच्चों चार नंबर का प्रश्न का हल हो गया। अब हम लोग पाँच नंबर के प्रश्न को देखते हैं। तो बच्चों देखें पाँच नंबर में दिया गया fill in the blanks with the help of the given picture to complete the lines of the poem Holi. यहाँ पर होली कविता के जो है कुछ लाइन दिए गए हैं और यहाँ कुछ खाली जगह है, इसे भरना है ताकि यह कविता पूर्ण हो सके। तो बच्चों यहाँ दिया गया है colour colour everywhere, colour colour everywhere on my, यहाँ पर एक चित्र दिया गया है, यहाँ पर क्या होगा, जो यहाँ पर ब्लैंक दिया गया है तो यहाँ बच्चों हेड हो जाएगा। ऑन माई, यहाँ पर हेड के बाद हेयर को दिखाया गया है, लड़की जो है अपने हाथ से अपने बाल को दिखा रही है तो यहाँ पर हेयर हो जाएगा। और यहाँ पर ऑन माई, यहाँ पर जो है अपने हाथ को दिखा रहा है तो यहाँ हैंड हो जाएगा। पैर को दिखा रहा है on my leg but not on my white teeth. तो एक बार फिर से आप इसे सुन लें बच्चों, यहाँ दिया गया है colour colour everywhere on my, यहाँ हेड होगा, ऑन माई यहाँ हेयर होगा, ऑन माई यहाँ हैंड होगा, ऑन माई यहाँ लेग होगा, but not on my white teeth. तो बच्चों आगे गणित का प्रश्न दिया गया है। तो बच्चों देखें प्रश्न एक में दिया गया है पचासी माइनस नाइन, अर्थात पचासी से नौ को घटाना है। और यहाँ पर विकल्प दिया गया है ए छिहत्तर, बी सतहत्तर, सी चौहत्तर और डी नौ। तो पचासी से बच्चों नौ को घटाने पर प्राप्त होता है छिहत्तर। तो ऑप्शन ए जो है सही ऑप्शन है। तो उसके बाद बच्चों प्रश्न जो है प्रश्न दो में दिया गया है चार प्लस चार प्लस चार बराबर क्या होगा। तो बच्चों यहाँ ऑप्शन दिया गया है ए में तैंतालीस गुना चार, बी में चार गुना तीन, सी में तीन गुना तीन और डी में चार गुना चार। तो बच्चों इसमें जो है यह चार प्लस चार प्लस चार जो है चार गुना तीन के बराबर है। तो आगे बच्चों तीन नंबर का प्रश्न है सत्तासी से सत्रह कितना कम है। तो बच्चों इसे कैसे निकालेंगे, सत्तासी से सत्रह को घटाएंगे। तो सत्तासी से सत्रह को घटाएंगे तो यहाँ पर देखिए घटाया गया है, सत्तासी से सत्रह को घटाने पर जो है कितना प्राप्त हो रहा है, सत्तासी से सत्रह को घटाने पर सत्तर प्राप्त हो रहा है। तो यही उत्तर हो गया। तो आगे बच्चों दिया गया है तिरानवे, तिरानवे गुना सात कितना होगा। तो तिरानवे गुना सात जो है बच्चों ये छः सौ इक्यावन हो रहा है। तो इस प्रकार से छः सौ इक्यावन इसका सही उत्तर। आगे बच्चों देखें दिया गया है एक माला में अड़तीस फूल है, आठ मालाओं में फूलों की संख्या कितनी होगी। तो बच्चों इसका हम लोग इस प्रकार से हल करेंगे। तो बच्चों देखें इसका हल हम लोग इस प्रकार से करेंगे। एक माला में फूलों की संख्या अड़तीस है तो आठ माला में फूलों की संख्या कितना हो जाएगा, अड़तीस गुना आठ बराबर तीन सौ चार फूल। तो ये हो गया हमारा आंसर। तो बच्चों आगे हम लोग प्रश्न देख तो बच्चों इसके बाद पर्यावरण अध्ययन का प्रश्न दिया गया है। प्रश्न एक में दिया गया है गोलकीपर शब्द किस खेल से संबंधित है। तो बच्चों यहाँ पर जो ऑप्शन दिया गया है ए शतरंज, बी लूडो और सी फुटबॉल और डी गोटी। तो बच्चों इसका सही उत्तर हो जाएगा फुटबॉल। फुटबॉल में ही जो है गोलकीपर होते हैं। आगे बच्चों प्रश्न दो में दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सी खाने की चीज़ अलग है? और यहाँ पर विकल्प है ए अंडा, बी दूध, सी केला और डी मांस। तो बच्चों इसमें जो है सी विकल्प सही है। क्यों सही है? क्योंकि बाकी जो है वो पशुओं से प्राप्त आहार है, जबकि केला वृक्ष से अर्थात पौधे से प्राप्त खाने की चीज़ है। आगे बच्चों प्रश्न तीन में दिया गया है, पौधों से मिलने वाली किन्हीं चार खाने की चीज़ों के नाम लिखिए। तो बच्चों अगर आपको पौधों से प्राप्त चार खाने की चीज़ों का नाम आता हो तो आप उसे भी लिख सकते हैं या आप इस प्रकार से उत्तर लिख सकते हैं। तो देखिए बच्चों इस प्रकार से आप लिख सकते हैं, पौधों से मिलने वाली चार खाने की चीज़ों के नाम है फल, फूल, सब्जी और दवा आदि। इस प्रकार से भी आप इसके उत्तर को लिख सकते हैं। आगे बच्चों प्रश्न चार में दिया गया है, गेहूं से क्या-क्या बनता है, किन्हीं चार चीज़ों के नाम लिखिए। तो इसका उत्तर बच्चों इस प्रकार से लिख सकते हैं, गेहूं से आटा, चपाती उन्हें चापाती, बिस्कुट और नूडल्स आदि बनते हैं। एक बार फिर से सुन लें, गेहूं से आटा, चपाती, बिस्कुट और नूडल्स आदि बनते हैं। तो आगे प्रश्न है बच्चों, यहाँ पर देखें दी गई तालिका में लिखिए, यहाँ पर खाने की चीज़ें जो आपको पसंद है। तो बच्चों यहाँ पर आप अपने से भी इसे भर सकते हैं, जो खाना आपको पसंद है उसका नाम इस चार खाने में लिखेंगे और इधर जो है खाने की चीज़ें जो आपको नापसंद है उसका नाम लिखना है। तो यहाँ पर आप जो आपको खाने में पसंद ना हो उसका नाम लिख सकते हैं। मैंने यहाँ पर लिखा है रोटी, दाल, चावल और मछली, यह खाने की चीज़ें हैं जो हमें पसंद है। और इधर जो है दाईं तरफ लिखा गया है जो हमें पसंद नहीं है, करेला, केला, आंवला और पपीता। तो बच्चों इस प्रकार से सभी प्रश्नों के हल हो चुके हैं। तो बच्चों यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक अवश्य करें। अगर आप पहली बार हमारे चैनल को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि आगे भी आपको इस चैनल पर शैक्षणिक वीडियो प्राप्त हो सके। तो बच्चों वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।